Hello and welcome to Amy Crazy Tadka. मेरा नाम है अमिता। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ amazing kitchen tips and tricks जो आपके डेली लाइफ में आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। तो वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि वीडियो में आप इतने खो जाओगे कि आप सब्सक्राइब करना ही भूल जाओगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब अभी कर ले और बेल आइकन के साथ, क्योंकि सारी वीडियो की नोटिफिकेशन उससे आपको मेरी सबसे पहले मिल जाएँगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, सबसे पहली टिप है हमारी प्याज को लेके। तो प्याज हम जब भी काटते हैं तो हमारे आंखों से आंसू निकलने लगते हैं, आंखें जलने लगती है। तो ऐसी टिप मैं आपके साथ में शेयर करूंगी जिससे कि आपकी आंखें भी नहीं जलेंगी और प्याज के जो छिलका है वो आसानी से निकल भी जाएगा। एक पतीले में मैंने यहाँ पे पानी उबलने रख दिया है और पानी जैसे ही उबल जाएगा आपको आपका जो प्याज है, जितने भी प्याज आपको काटने हैं वो डाल दीजिए इसमें। ज़्यादा नहीं, बस 15 से 20 सेकंड तक ही हम इसे उबलने देंगे। दोस्तों, ऐसे करने से आपकी आंखें भी नहीं जलेंगी क्योंकि जो भी एंजाइम्स होते हैं वो पानी में रह जाते हैं और इसे आपको ओवर कुक नहीं करना है, बस कुछ ही सेकंड्स के लिए इसे उबालना है। 20 सेकंड बाद हम गैस को बंद कर देंगे, प्याज को बाहर निकाल देंगे। अब हम प्याज को ठंडा होने देंगे। अब हम प्याज को काटेंगे, लेकिन उससे पहले छिलके देखिए कितना आसानी से निकल रहे हैं। आपको बिल्कुल भी नाइफ़ लगाने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ रही है, बस हल्के हाथों से ही आप इस तरीके से छिलके को निकाल सकते हैं। प्याज का छिलका निकालने के बाद में एक बार इसे वॉश कर ले और अब आप प्याज को काटेंगे तो आंखों से आंसू भी नहीं निकलेंगे। ऐसा करने से दोस्तों दो फायदे हैं, एक तो छिलका आसानी से निकल जाता है और दूसरा ये कि प्याज काटते वक्त आंखों से आंसू भी नहीं आएंगे। दोस्तों, अगले टिप है हमारी नमक को लेके। तो नमक जो है, कोई भी नमक हो, चाहे काला नमक हो, सफ़ेद नमक हो, नमक को हम ज़्यादा दिन तक रखते हैं तो उसमें गांठें पड़ने लगती है मॉइस्चर की वजह से। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास स्प्रिंकलर है, तो मॉइस्चर की वजह से स्प्रिंकल से बाहर नमक नहीं आता है और फिर वो नमक वेस्ट हो जाता है। तो मैं ऐसा तरीका आपको बताऊंगी जिससे कि मॉइस्चर भी इसमें नहीं जमेगा, गांठें भी नहीं होंगी और बहुत ही लंबे समय तक आपका जो नमक है वो अच्छा बना रहेगा। तो आप अपनी स्प्रिंकलर की बॉटल में थोड़े से कच्चे चावल डाल दीजिए। ये बहुत ही अच्छा मॉइस्चर एब्जॉर्ब करता है। ऐसा करने से चावल के दाने जो है वो पूरा मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है और नमक जो है हमेशा फ्रेश और खिला खिला रहेगा। इस ट्रिक को आप ज़रूर आजमा कर देखिए, नमक हमेशा मॉइस्चर फ्री रहेगा। फ्रिज में हम नींबू रखते हैं तो काफ़ी ड्राई हो जाते हैं, इसमें से रस निकालना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। नींबू ड्राई होने की वजह से हम थोड़ा ही रस इसमें से निकाल पाते हैं। दोस्तों, नींबू से आप मैक्सिमम रस निकाल पाए, वो भी बिना किसी मेहनत के, इसके लिए बहुत ही अच्छी ट्रिक मैं आपके साथ में शेयर करूंगी। जिनके पास माइक्रोवेव है वो इस टिप को फॉलो करें और जिनके पास माइक्रोवेव नहीं है उनके लिए मैं अलग से टिप बताऊंगी। जिनके पास माइक्रोवेव है वो माइक्रोवेव कर लीजिए नींबू को 30 सेकंड के लिए, फिर नींबू जो है बहुत ही ज़्यादा जूसी हो जाएगा। 30 सेकंड हो गए हैं। 30 सेकंड के बाद में अभी आप देखिए नींबू कितना ज़्यादा जूसी हो गया है।
और जिनके पास माइक्रोवेव नहीं है, उनके लिए भी एक बहुत ही आसान से टिप बता रही हूँ। नींबू को ले और इस तरीके से आप फ्लोर पे करें, यानी कि किचन टेबल पे करें। ऐसा करने से नींबू का रस बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। और आप अभी देख सकते हो कि नींबू जो है वो सॉफ्ट हो गया है और अभी आप इसे काटेंगे तो बहुत ही मैक्सिमम आप जूस इससे निकाल पाएंगे। तो चलिए एक नींबू को मैं काट के बताती हूँ आपको कि बिना ताकत लगाए कितनी आसानी से आप मैक्सिमम जूस इससे निकाल सकते हैं। तो देखिए कितना सारा जूस इससे निकल रहा है और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ रही है। अगर आप इसी नींबू को फ्रिज से डायरेक्टली निकाल के जूस निकालते हो उसका, तो बहुत ताकत लगानी पड़ती है और मैक्सिमम जूस भी नहीं निकल पाता। तो देखिए कितनी आसानी से हमने सारा जूस निकाल दिया है। दोस्तों नींबू का छिलका जो है उसको फेंकना नहीं है, बहुत ही काम आता है। वो भी डिटॉक्स वाटर वगैरह आप उससे बना सकते हो, क्लीनिंग के लिए काम आता है। अगर आप मेरी वीडियोस रेगुलर देखते हैं, मेरे रेगुलर व्यूअर्स हैं, तो आपको पता चल ही गया होगा नींबू का छिलका कितना ज़्यादा यूज़फुल है। तो इसे फेंकिए बिल्कुल भी नहीं। दोस्तों मेरी कौन सी टिप आपको अच्छी लग रही है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग टिप्स मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। दोस्तों कई बार क्या होता है, हमारे महंगे ड्रेसेस होते हैं, उसके ऊपर इस तरीके से गोल्डन प्रिंट होते हैं, तो हम अगर इसे नॉर्मली वॉश करते हैं तो इसकी प्रिंट निकलने का डर रहता है और अगर प्रिंट निकल जाए तो पूरा ड्रेस ख़राब हो जाता है। और अगर हम इसे ड्राई क्लीन में भी देते हैं तो बहुत ज़्यादा पैसे लग जाते हैं। घर पे वॉश करने की वजह से प्रिंट ना निकले, इसलिए बहुत ही अच्छी टिप मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। इस टिप को ज़रूर ट्राई करें। आप एक प्लास्टिक की बैग ले लीजिए। अब इस ड्रेस को इस प्लास्टिक की बैग में डालना है और वॉश करने से पहले तीन घंटे तक फ्रीज़र में रखना है। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, फ्रीज़र में रखना है। फ्रीज़र में रखने से पेंट एकदम अच्छी तरीके से सेट हो जाता है। उसके बाद इसे धोने से ये निकलता भी नहीं है। जब भी हम सूजी, चने, राजमा या जो भी आप मार्केट से लाते हो, उसमें बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं। इसे अवॉइड करने के लिए आपको इन्हें भूनना पड़ता है, जिससे कि इसमें कीड़े नहीं लगते हैं और ये लंबे समय तक अच्छे रहते हैं। अगर आपके पास उतना टाइम नहीं है भूनने के लिए, आपके पास उतना टाइम नहीं है, आपको लगता है टाइम टेकिंग है, तो एक बहुत ही अच्छी टिप बताती हूँ आपको। आप रख दीजिए इन्हें फ्रीज़र में। फ्रीज़र में रखने से ये जल्दी ख़राब नहीं होते और इनमें कीड़े भी नहीं लगते हैं। आप इस टिप को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और सब्सक्राइब तो ज़रूर से ज़रूर करें, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए मैं लाती रहती हूँ। दोस्तों अगली टिप है हमारे इस तरीके के मसालों के पैकेट को लेके। तो मसालों के जो पैकेट है, हम जब भी मार्केट से लाते हैं, अगर उसे आप बाहर रखते हैं तो उसमें बहुत जल्दी कीड़े लग जाते हैं और ये मसाले एक्सपायरी डेट से पहले ही ख़राब होने लग जाते हैं। तो इसके लिए बहुत ही अच्छी सी टिप आपको मैं बताऊंगी, जिससे कि आपके मसाले हैं वो ख़राब नहीं होंगे जल्दी।
और कीड़े भी नहीं लगेंगे। तो आप इन मसालों के पैकेट को रख दीजिए फ्रीज़र में। ये फ्रीज़र में बहुत अच्छी तरीके से रहते हैं, लंबे समय तक रहते हैं। तो मेरे घर पे जितने मसालों के पैकेट है दोस्तों, मैं उसे फ्रीज़र में ही रखती हूँ, बिल्कुल भी उसे बाहर नहीं रखती हूँ। एकदम अच्छी तरीके से लंबे समय तक ये चलते हैं। जो हमारे घरों के स्विच बोर्ड्स होते हैं, वो बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं क्योंकि बार बार हमारे हाथ उस पर लगते हैं। तो हम ऐसा क्या करेंगे जिससे कि हमारे स्विच बोर्ड्स जो है घर के, वो एकदम नए जैसे हो जाए। पहले भी मैं आपके साथ में बहुत सारे स्विच बोर्ड से रिलेटेड जो है टिप्स शेयर कर चुकी हूँ, कैसे इसको क्लीन किया जाता है। आज एक और अनोखा तरीका मैं लेकर आई हूँ। क्लीन करने से पहले सबसे पहले तो आप मेन स्विच को ऑफ़ कर लीजिए, पैरों में चप्पल पहनिए, फिर इसे क्लीन करने ले। क्लीन करने के लिए आप ले लीजिए कोई भी टूथपेस्ट जो आपके घर पे अवेलेबल हो। एक स्क्रबर ले लेंगे, टूथपेस्ट को स्क्रबर पे लगाएंगे और स्क्रबर की मदद से हल्के हाथों से हम स्विच बोर्ड को घिस देंगे। यकीन मानिए दोस्तों, इस मेथड से आपके जो स्विच बोर्ड्स हैं घर के सारे चमकने लग जाएंगे। कि हम अक्सर घर तो साफ़ कर लेते हैं, क्लीन कर लेते हैं, लेकिन स्विच बोर्ड्स जो है वो क्लीन करना रह जाते हैं। तो स्विच बोर्ड्स को भी हमें अवॉइड नहीं करना चाहिए, टाइम टू टाइम इसे भी क्लीन करते रहना चाहिए। स्क्रबर से मैंने सारे टूथपेस्ट को अच्छे से स्विच बोर्ड पे लगा लिया है। अब मैंने यहाँ पे टूथब्रश ले लिया है जो मैं अक्सर क्लीनिंग के लिए यूज़ करती हूँ। उसे मैं अच्छी तरीके से इससे घिस दूँगी ताकि जितना भी कोने-कोने में जितना भी डर्ट हो, कुछ भी हो, वो सब निकल जाए और जो भी दाग धब्बे हैं वो भी आसानी से निकल जाए। ब्रश से घिसने के बाद मैंने यहाँ पे टिश्यू पेपर ले लिया है, या आप कपड़ा भी ले सकते हैं। उसे मैंने हल्का गीला कर दिया है, ज़्यादा नहीं, बस हल्का सा गीला किया है ताकि जो पेस्ट है वो आसानी से निकल जाए। तो अच्छे से मैं टिश्यू पेपर की मदद से इसे पोंछ लूँगी। और अभी आप देख रहे हैं जो भी मैं स्विच को पोंछ रही हूँ वो एकदम चमचमा उठे हैं, एकदम शाइन करने लगे, बिल्कुल नए जैसा शाइन इसमें आ जाता है। इस तरीके से आप अपने घरों के स्विच बोर्ड्स को क्लीन करके देखें, ये आपको टिप बहुत पसंद आएगी। तो अभी आप देखिए डिफरेंस पहले कैसा था और अभी कैसा है, बिल्कुल नए जैसा लग रहा है ना। ये आपको टिप बहुत पसंद आएगी, आप इसे ज़रूर ट्राई करें।
तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब करेंगे तो सारी नोटिफिकेशंस मेरे वीडियो की आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। दोस्तों ऐसी अमेजिंग वीडियोस आपके लिए मैं लेकर आती रहती हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much for watching video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना अपना ध्यान रखिए, फैमिली वालों का ध्यान रखिए, जरूरत हो तो ही बाहर जाए और घर में सुरक्षित रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।